ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, कई बहनों के कमेंट आ रहे थे कि मैम आपको जब दो baby boy हुए उस टाइम पर आप किस साइड सोती थी, आपको अपने बच्चे की मूवमेंट किस तरफ मतलब फील होती थी, आपके पेट का आकार कैसा था, तो सभी के क्वेश्चन थे। तो आज मैं आपको अपनी मतलब खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस इसमें बताने वाली हूँ। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, काफ़ी आप मतलब एक हद तक अनुमान लगा सकते हैं कि भाई आपने एक लड़के को कंसीव किया है या फिर लड़की को। हालांकि दोस्तों देखिए, हर किसी की बॉडी अलग होती है, तो ज़रूरी नहीं है कि जो मेरे अंदर लक्षण थे वो सभी लक्षण आपके अंदर मतलब देखने को मिले। हाँ, कुछ लक्षण अगर आपसे मैच करते हैं तो आप काफ़ी हद तक एक अनुमान ज़रूर लगा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो बनाने का ये मकसद बिल्कुल भी नहीं होता है कि हम लड़का लड़की में भेदभाव करते हैं। दोस्तों, जिस पे देखिए लड़का होता है उसको लड़की की चाह ज़रूर रहती है, जैसे कि मुझे बहुत रहती थी कि मुझे भी लड़की होनी चाहिए। दोस्तों, तो ऐसा ही देखिए जिस पे लड़की है तो उसको लड़के की चाह होती है। तो आप सिर्फ अपनी उत्सुकता को कम करने के लिए ही इस तरह की वीडियो देखा करें और वीडियो को देखकर कोई भी गलत कदम ना उठाएं। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सबसे पहला उपाय है दोस्तों, देखिए मेरी दोनों pregnancy में जो लक्षण मैच करते थे सेम थे, वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों देखिए वो है मॉर्निंग सिकनेस। मुझे थ्री मंथ तक काफ़ी ज़्यादा वोमिटिंग रही, मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब रहती थी, कुछ भी खाती पीती थी तो वो वोमिटिंग हो जाती थी। मैं सिर्फ फ्रूट्स और जूस पर मतलब ज़िंदा रही हूँ तीन महीने, और उसके बाद मुझे बिल्कुल भी वोमिटिंग नहीं हुई। खाने पीने की चीज़ों से थ्री मंथ तक बहुत ज़्यादा स्मेल आती थी, खासकर आटे से गूँथे हुए आटे से, या कोई भी मतलब रोटी बना रहा है तो उसकी जो भाप आती है, जो स्मेल आती है, बहुत ज़्यादा मतलब मुझे तेज़ गंध लगती थी, जिसके कारण मैं खाना बिल्कुल भी नहीं खा पाती थी। और मुझे थ्री मंथ तक ही ये प्रॉब्लम रही, उसके बाद बिल्कुल भी उल्टी नहीं हुई। तो ऐसा कहना कि आपको अगर वोमिटिंग नहीं होती है या मॉर्निंग सिकनेस कम होती है तो आपको लड़का होता है, तो दोस्तों ये बिल्कुल भी सही नहीं है और इस लक्षण को मैं बिल्कुल भी सही नहीं मानती हूँ, क्योंकि सबकी बॉडी अलग होती है तो हार्मोन्स भी अलग-अलग देखने को मिलते हैं। तो दूसरा लक्षण है दोस्तों, दोनों pregnancy के टाइम देखिए जो मेरे पेट का आकार था वो सेम था, मतलब मेरा पेट काफ़ी ज़्यादा बाहर की तरफ दिखाई देता था, काफ़ी हैवी था, और मेरा पेट का जो झुकाव है वो नीचे की तरफ ही दोनों pregnancy में रहा है। और मेरा पेट काफ़ी ज़्यादा मतलब हैवी था, दिखाई देता था, क्योंकि मेरे दोनों बच्चे हेल्दी मतलब pregnancy थी। एक का वेट देखिए तीन केजी था, दूसरे का साढ़े तीन किलो था, तो आप उससे भी अंदाज़ा लगा सकते हैं। और मेरी दोनों ही नॉर्मल डिलीवरी है, क्योंकि मैं दोनों pregnancy के टाइम पर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहती थी, मुझे नींद बहुत कम आती थी और यूरिन की मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती थी स्टार्टिंग के दिनों से ही।
और जो सबसे खास लक्षण मैं आपको बताने वाली हूँ दोस्तों, दोनों pregnancy के टाइम पर जब नॉर्म मतलब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है या जो लेबर पेन होता है उस टाइम पर मुझे देखिए जो जैसे पानी, किसी का पानी की थैली फटती है या इस तरह की दिक्कत होती है, तो मुझे ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं हुई थी। मुझे खाली जैसे लेबर पेन स्टार्ट होता है तो यूरिन में मुझे थोड़े से ना ब्लड के जैसे रेशे, धागे टाइप मतलब दिखाई दिए थे और उसके बाद मतलब मुझे हल्का फुल्का जैसे दर्द स्टार्ट होने स्टार्ट हो गए थे और फिर धीरे धीरे मतलब कंटिन्यू बढ़ते चले गए और जब ज़्यादा मतलब सहन से बाहर हो गया तब मैं मतलब हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी। उससे पहले मैं घर पे ही थी, क्योंकि सारे लोग बोलते हैं कि अगर आपको पेन हो रहा हो तो किसी को बोलना नहीं चाहिए, नहीं तो आपको ज़्यादा दर्द होते हैं। तो इस वजह से मैंने काफ़ी टाइम तक तो मतलब घर वालों को बताया ही नहीं था। जब मेरे ज़्यादा पेन होने लग गया तब मैंने मतलब उनको बताया। नेक्स्ट लक्षण है दोस्तों, देखिए मुझे अपने बच्चे की मूवमेंट मतलब ज़्यादातर नीचे ही महसूस होती थी, पेट के नीचे हिस्से में ही, और मेरे दोनों बच्चे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे, बहुत ज़्यादा मतलब मुझे मूवमेंट फील होती थी। नाइन मंथ तक मुझे काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट उनकी फील होती रही है। और मेरे जो बच्चों की जो डिलीवरी है वो देखिए आफ्टर नाइन मंथ के बाद ही हुई है। दोनों उल्टा जो छोटा वाला बेटा है वो तो चार पाँच दिन ऊपर और चला गया था, जो मेरी ड्यू डेट थी उससे भी। और डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आप एडमिट हो जाओ, लेकिन मैं एडमिट नहीं हुई थी क्योंकि मेरी pregnancy में देखिए कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं था। फर्स्ट pregnancy भी मेरी मतलब नॉर्मल डिलीवरी थी, तो सेकंड भी मैं चाहती थी कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाए। और मतलब मेरी मदर इन लॉ ने भी बोला कि ऐसा कुछ नहीं होता, एडमिट होने की ज़रूरत नहीं है। हमारे मतलब घर परिवार में तो पाँच पाँच दस दस दिन तक ऊपर चले गए हैं, उनके भी मतलब नॉर्मल डिलीवरी हुई। तो मतलब दो चार दिन मैंने वेट करा और उसके बाद मतलब मुझे नॉर्मल जो पेन स्टार्ट होते हैं, लेबर पेन, वो हो गए थे। नेक्स्ट लक्षण है दोस्तों, मुझे देखिए राइट करवट से सोना ज़्यादा पसंद था। हालांकि मैं दोनों करवट से सोती थी, लेकिन मुझे राइट करवट दोनों pregnancy में राइट करवट ही सोती थी और मुझे अपने बच्चे का जो भार है, वेट है, वो भी राइट की तरफ ही महसूस होता था। और मेरी सास ने मुझे बोला था कि तुझे सीधी साइड मतलब ज़्यादा भारीपन लगता है, भार है और सीधी साइड ही तू सोती है तो तुझे लड़का ही होगा। और उनका ये कहना बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही हुआ, क्योंकि उनकी खुद की उनकी pregnancy में भी उन्हें मतलब सीधे साइड ही अपने जब उनके जो बेटा हुए तो उनको सीधे साइड ही ज़्यादा महसूस होता था, तो उन्होंने मुझे ये लक्षण मतलब बोल दिया था। और मेरी दो दादी सास थी, उन्होंने देखिए मेरा पेट देखा था और मेरे पेट पर उन्होंने जो लकीर होती है ना, नाभि लाइन, उसको देखकर बताया था कि तुझे लड़का होगा। और दोनों pregnancy में उन्होंने मुझे पहले ही कंफर्म कर दिया था कि तुझे लड़का ही होगा। और ये लक्षण मैं कहती हूँ हंड्रेड परसेंट सही बैठता है, क्योंकि देखिए मेरी pregnancy में तो सही बैठा है तो इसलिए तो मैं तो सही बोलूँगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सबकी pregnancy में ये मैच करे।
अगला एक अलग ही जो लक्षण है दोस्तों, वो है मुझे स्टार्टिंग के दिनों से ही एसिडिटी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी। जो भी खाती पीती थी ना मतलब सीने में खट्टी डकारे, जलन होना मतलब मैंने पूरी pregnancy में ना इनो की जो शीशी आती है ना, वो यूज़ करती थी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा एसिडिटी बनती थी, बहुत ज़्यादा कलेजे में जलन होती थी और दोनों pregnancy में ही मतलब मेरा ये हाल रहा है। और जब तक डिलीवरी नहीं हुई तब तक तो कहते हैं ना, तब तक मेरे मतलब एसिडिटी की प्रॉब्लम रही है। एक और ख़ास लक्षण है दोस्तों कि मुझे अपनी pregnancy में ना दूध पीना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। हालाँकि मुझे pregnancy से पहले भी दूध मतलब पसंद नहीं है मतलब उसकी स्मेल अच्छी नहीं लगती थी। मैं हमेशा बॉर्नविटा या हॉर्लिक्स वगैरह डाल के ही पीती थी। और मतलब pregnancy के बाद भी मुझे मतलब दूध बिल्कुल पसंद नहीं आया, मतलब मैं दूध नहीं पी पाती थी। ये मतलब प्रॉब्लम मुझे दोनों pregnancy में रही है। लेकिन दोस्तों मैं मतलब काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थी, रोज़ जैसे मतलब पार्क वगैरह जाना, वॉक करना, ऊपर नीचे मतलब चलता रहता था, सारा घर का काम करती थी। मतलब मुझे कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी। तो काफ़ी ज़्यादा मतलब घूमना फिरना मेरा लगा रहा है, जिसकी वजह से मेरी दोनों जो डिलीवरी है वो नॉर्मल हुई। दोस्तों मैं आपको भी कहूँगी कि अगर आपकी pregnancy में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो आप सारा घर का काम कर सकते हैं, मतलब बाहर जाने, वॉक करना, ये सब करना चाहिए। इससे ना नॉर्मल डिलीवरी के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब बढ़ जाते हैं। बस आप एक हेल्दी डाइट लीजिए और अपना रेगुलर जो वर्क आप काम करते हैं वो करते रहिए। दोस्तों रेस्ट भी ज़रूरी है, लेकिन अगर आपको अपनी मतलब pregnancy में थकावट जैसे कम होती है या आप कोई भी काम करने में आलस नहीं करते हैं तो आपको नाइन मंथ तक मतलब सारे काम करने चाहिए, वॉक करना चाहिए। इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है, बच्चे के लिए ऑक्सीजन अच्छे से पहुंच पाता है और आपकी हेल्दी pregnancy होती है और आपको नॉर्मल डिलीवरी के चांस ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों ये कुछ खास लक्षण मैंने अपनी pregnancy में जो मतलब अनुभव किया है वो आपके साथ शेयर करा है। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय।